दोस्तों, अगर yes bank की बात करें तो आने वाले समय में यहाँ पे बहुत बड़ी तेजी आ सकती है। इसके पीछे कुछ सिग्नल है जिनको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे, क्यों यहाँ पे कौन से ट्रिगर है जो इसको तेजी की तरफ लेके जा सकते हैं, इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। यहाँ पे सबसे बड़ी बात निकल के आ रही है, आखिरकार में आरबीआई ने yes bank को क्यों चुना डिजिटल करेंसी के लॉन्चिंग के लिए, क्योंकि आप देख सकते हो कि यहाँ पे जिस तरह से इतनी सारी इंडिया की बड़ी बड़ी बैंक है जो बहुत ही पुरानी और काफ़ी मानी हुई बैंक है, उसके बावजूद भी यहाँ पे जो पांच बड़ी बैंकों के साथ में yes bank को भी ये मौका दिया गया है, तो उसके पीछे भी है बहुत बड़ी वजह जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। आखिर yes bank के पास वो क्या काबिलियत है जिसकी वजह से आरबीआई ने डिजिटल करेंसी की शुरुआत के लिए yes bank को चुना है। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो yes bank के स्टॉक ने पिछले कुछ दिनों से काफ़ी अच्छा रिटर्न भी दिया है और आने वाले समय में स्टॉक में तेजी की संभावना फिर से बनी रही है। तो क्या इस समय हमें yes bank में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? क्योंकि एक तरह से देखें तो yes bank आने वाले समय में बहुत सारी मजबूत होने वाली है, जो भी इसकी प्रॉब्लम है उसका निपटारा भी होने की तैयारी हो चुकी है। तो क्या ऐसे में इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है या फिर इस समय yes bank से निकल जाने का टाइम आ गया है? तो इन सारी बातों को समझते हैं इस वीडियो के माध्यम से। सबसे पहले अगर हम फ्राइडे के ट्रेडिंग को डिस्कस करें तो आप देख सकते हो कि स्टॉक की क्लोजिंग 16.85 पर रही, जहां पे हमने 0.59% की गिरावट देखी है, लगभग आधा परसेंट की गिरावट थी। और आप देख सकते हैं ये जो गिरावट हुई इसके पीछे वजह है बाजार में गिरावट। बाजार में भी दबाव बना हुआ था और बैंकिंग शेयरों में भी दबाव था, इस वजह से हमने yes bank में भी थोड़ी सी गिरावट देखी और वैसे भी कोई बड़ा पॉजिटिव ट्रिगर नहीं था, उस वजह से स्टॉक में कोई बड़ा मूवमेंट देखने को नहीं मिला। वैसे अगर आप देखें तो पिछले एक साल में स्टॉक ने 34.26% का ज़बरदस्त रिटर्न ऑलरेडी दे दिया है। और यहाँ पे अगर हम स्टॉक की सिक्स मंथ के रिटर्न की भी बात करें तो 25.28% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया है। तो काफ़ी अच्छा स्टॉक दौड़ा है, लगातार दौड़ा है। यहाँ पे जो गिरावट थी वो फिलहाल थम चुकी है। सिर्फ एक महीने की बात करें तो स्टॉक ने 5.97% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया है, तो एक तरफा तेजी बनी है। लेकिन यहाँ पे पिछले पाँच दिन के हिसाब से देखें तो 1.46% की गिरावट हुई है। तो निचले लेवल से आपको थोड़ी सी गिरावट तो देखने को मिलेगी, लेकिन ओवरऑल इसने काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया लोगों को। अगर इसके वॉल्यूम को हम देखें तो पिछले एक महीने पहले इसका 10 करोड़ का वॉल्यूम था और 4 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले 14 करोड़ का वॉल्यूम होता, 4 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी और थर्सडे को 6 करोड़ का वॉल्यूम होता, 2 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई और फ्राइडे को भी 6 करोड़ का वॉल्यूम हुआ। तो अभी भी आप देख सकते हो कि अच्छे वॉल्यूम में कामकाज हो रहा है और यहाँ पे अच्छी खासी खरीदारी भी हो रही है। एफआई की पहली पसंद बना हुआ फिलहाल। आप देख सकते हो अगर पूरे बाजार की बात करें तो निफ्टी फिफ्टी 18,307 के स्तर पे क्लोजिंग दिया, जहाँ पे 0.20% की हमने गिरावट देखी है, यानी बाजार में गिरावट थी, पूरे दिन ही दबाव बना हुआ था। निफ्टी बैंक की अगर बात करें तो यहाँ पर भी गिरावट थी, 42,437 के स्तर पे आप देख सकते हो 0.05% की गिरावट थी। लेकिन निफ्टी पीएसयू बैंक में अच्छी खासी तेजी थी, आप देख सकते हो 3,849 के स्तर पे 1.53% की शानदार तेजी, यानी लगभग डेढ़ परसेंट की तेजी थी सरकारी बैंकों में। लेकिन निफ्टी प्राइवेट बैंक की अगर हम बात करें तो यहाँ पे 21,530 के स्तर पे 0.40% की गिरावट थी, लगभग आधा परसेंट की, उतनी ही गिरावट हमने yes bank में देखी है। अब यहाँ पे एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है।
yes bank ने अपने इन्वेस्टर के साथ में एक मीटिंग रखी थी और इसकी जानकारी उन्होंने एक्सचेंज को दी है। यहाँ पे आप देख सकते हो yes bank आने वाले समय अपने बिजनेस को तेजी से बढ़ाने के लिए लगातार बहुत सारी कोशिश करे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इन्होंने यूटीआई रिटायरमेंट सॉल्यूशन लिमिटेड के साथ में एक मीटिंग रखी थी। इसके अलावा Goldman Sachs asset management India limited के साथ में भी इनकी मीटिंग हुई है और इसके अलावा आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ के साथ में इनकी मीटिंग हुई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि yes bank लगातार अभी फ़िलहाल yes bank को सबसे बड़ी जो ज़रूरत है वो है उनके फंड की, ज़्यादा से ज़्यादा फंड यहाँ पे रेज करना और उसके माध्यम से बिजनेस को आगे बढ़ाना है। और आप समझ सकते हो कि बिजनेस तो ऑलरेडी इनका पटरी पे आ चुका है। अब यहाँ पे जो सबसे बड़ी अपडेट है वो ये है कि S B I, I C I C bank, I D F C first bank, H D F C bank और yes bank, ये जो पांच बैंक है इनको आर बी आई ने करेंसी के लॉन्चिंग के लिए पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे इनको चुना है, यानी ये पांच बैंकों में डिजिटल करेंसी का लेन देन शुरू होगा। अब आप ये समझोगे कि yes bank जो ऑलरेडी दो साल पहले डूब चुकी थी उसको इतनी बड़ी बैंकों के साथ में जिम्मेदारी क्यों दी गई, क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पे दूसरे सारे बड़े नाम है जिसमें S B I, I C I C bank, H D F C bank, तो इतने बड़े नामों के साथ अगर yes bank को भी ये मौका मिला तो इसके पीछे सबसे बड़ी वजह है yes bank डिजिटल टेक्नोलॉजी में बड़ी बड़ी बैंकों को पीछे छोड़ रही है। और जब से yes bank ने फिर से अपनी शुरुआत की एस बी आई की तरफ से, जहां पे प्रशांत कुमार को ये काम सौंपा गया, उन्होंने पहला काम यही किया कि डिजिटल टेक्नोलॉजी को अपनाया, ज़्यादा से ज़्यादा जितनी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है वो yes bank ने अपनानी शुरू कर दी। और इसके लिए अगर आप देखें तो इन्होंने महेश राममूर्ति की अपॉइंटमेंट की सीआईओ के पद पे, और ये आप देख सकते हो पिछले साल जून में उनकी अपॉइंटमेंट हुई और उसके बाद में लगातार उन्होंने नई टेक्नोलॉजी को अपनाना शुरू कर दिया, एक तरह से डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन जर्नी शुरू कर दी। और इसके माध्यम से अगर आप देखें तो ये बेनिफिट देखने को मिल रहा है कि yes bank इस समय एकदम लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ में लैस है और इसी का फ़ायदा है कि आज ये डिजिटल करेंसी के लिए भी इनको चुना गया। इसके पहले अगर आप देखें तो रूबेल और रुपीज़ के लेन देन में भी yes bank को चुना गया है। तो आप समझ सकते हो कि yes bank बहुत आगे निकल चुकी है और एक तरह से जो टेक्नोलॉजी है इनके पास बहुत ही लेटेस्ट है और इसके लिए उन्होंने बहुत सारे ऑलरेडी बिजनेस टाइप किए पहले। आप देख सकते हो राममूर्ति का कहना है कि 90 से लेकर 95 परसेंट हमारी जो भी लेन देन है वो सारा डिजिटल तरीके से होगा और हम ज़्यादा से ज़्यादा डिजिटल टेक्नोलॉजी को अपना रहे हैं। आने वाले समय हमारा जो बैंक का कामकाज होगा पूरा का पूरा डिजिटल प्लेटफॉर्म के ऊपर ही होने वाला है। यानी कुल मिला के देख सकते हो कि ये जिस तरह से कोशिश की जा रही है उसका फल इनको मिलना अब शुरू हो चुका है। yes bank देखें तो एक तरह से डिजिटल टेक्नोलॉजी में लीडिंग प्लेयर बन चुके हैं और इनके पास जिस तरह से देखें तो ये टेक्नोलॉजी है सबसे लेटेस्ट है और end to end transformer service provide कर रहे हैं, यानी कस्टमर को सब कुछ एक तरह से डिजिटल प्लेटफॉर्म पे मिल रहा है। उनके लिए आप देखो बैंक में जाने की ज़रूरत नहीं है, वो घर बैठे अपने खुद के मोबाइल से ही, अपने खुद के कंप्यूटर से, लैपटॉप से भी बैंक की सारी सेवाओं का लाभ उठा सकते हैं। ऐसी इतनी टेक्नोलॉजी ईजाद की है, यानी दूसरी बैंकों में ये सारी सुविधा है लेकिन yes bank के पास सबसे लेटेस्ट है। और इसके लिए अगर आप देखें तो इन्होंने एक ओपन नेटवर्क डिजिटल कॉमर्स के साथ में, सेलर ऐप के साथ में भी एक बिजनेस टाइप किया था इससे पहले।
यानी ओएनडीसी के साथ में, जिसकी वजह से इनके जो एसएमईज और जो स्मॉल रिटेल बिजनेस हाउसेज है उन सबको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। यानी उनके लिए जो बिजनेस चाहिए सबसे शानदार बिजनेस अपॉर्चुनिटी यहाँ निकल के आ रही है और इसी वजह से देखें तो yes bank लगातार मजबूत हो रही है। अब यहाँ पे सबसे बड़ी बात है कि yes bank ऑलरेडी एक तरह से अपने बिजनेस को तो तेज़ी से आगे बढ़ा ही चुके। yes bank की जो सबसे बड़ी जरूरत है वो है फंड। तो यहाँ पे yes bank को eight thousand eight hundred ninety rupees की बड़ी रकम मिलने वाली है। आप देख सकते हो कार्लाइल और एडवेंट इंटरनेशनल की तरफ से और सीसीआई की तरफ से इस डील को मंजूरी मिल चुकी है और जल्दी ही वो टेन परसेंट की स्टेक भी लेंगे और यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने वाले। एक तरह से ये कोई कर्ज नहीं है बल्कि उसके बदले में वो इक्विटी लेने वाले। तो बहुत अच्छी बात है yes bank के लिए, एक नए पार्टनर उनको मिलेंगे, उनका योगदान भी होगा। तो yes bank के लिए देखें तो एक तरह से एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है ये। yes bank की जो दूसरी सबसे बड़ी टेंशन है वो है उसका बैड एनपीए। और राणा कपूर ने अपने कार्यकाल में जिस तरह से लोन बांटे वो सारे के सारे बाद में एनपीए बन गए। अब उसका भी निपटारा होने वाला है, यानी इसी नवंबर के अंत तक देखें तो यहाँ पे 48 करोड़ रुपीस का जो उनका बैड एनपीए वो जेसी फ्लावर्स को वो ट्रांसफ़र करने वाले और यहाँ पर भी 10 परसेंट की स्टेक लेगी yes bank, एक तरह से वो भी पार्टनर होने वाली है, यानी जो बिजनेस में प्रॉफिट होगा उसको भी हिस्सेदारी मिलने वाली है और आने वाले समय में आरबीआई की परमिशन लेके वो अपनी हिस्सेदारी को बीस परसेंट तक भी करेंगे। तो कुल मिला के आप देख सकते हो कि लगातार अच्छी कोशिशें की जा रही है और इसका नतीजा है कि यहाँ पे एफआई निवेश शुरू कर चुके हैं yes bank में। और हम देख रहे हैं पिछले सितंबर से लगातार एफआई अपनी होल्डिंग को बढ़ा रही है yes bank में। भले ही रिटेल इन्वेस्टर इसमें डरे हुए हो, भरोसा न कर रहे हो और हमारे डोमेस्टिक जो ब्रोकरेज हाउस है वो लगातार सेल के टारगेट दे रहे हो, लेकिन यहाँ पे एफआई का निवेश लगातार बढ़ रहा है। आप देख सकते हो सितंबर 2021 में जहाँ पे 7.92 परसेंट की होल्डिंग थी, जो दिसंबर में बढ़ के 8.17 परसेंट तक पहुंच गई और मार्च क्वार्टर में ये 10.97 परसेंट तक चली गई। जून क्वार्टर में ये 11.37 परसेंट तक पहुंच गई और आप देख सकते हो इस सितंबर में यानी क्वार्टर वन में ये 12.15 परसेंट तक पहुंच गई। तो हर क्वार्टर में आपको होल्डिंग बढ़ती हुई दिखाई देगी, यानी एफआई एक तरफा यहाँ पे निवेश कर रहे हैं और ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव ट्रिगर है। तो आप समझ सकते हो कि yes bank की जितनी भी सारी टेंशन है वो धीरे धीरे खत्म हो रही है। एक तरफ उनको इन्वेस्टमेंट मिलने वाला है, दूसरी तरफ उनका बैड एनपीए से निपटारा होने वाला है और उनके पास लेटेस्ट टेक्नोलॉजी तो ऑलरेडी है ही। साथ में उनको जिस तरह से लगातार उनके लोगों का भरोसा उनके ऊपर लौट आया है, देख सकते हो कि लोन बुक मजबूत हो रही है, इसके अलावा उनका एडवांस में काफ़ी अच्छी बढ़ोतरी हो रही है। ये सारी जो बातें yes bank को मजबूती के साथ आगे बढ़ाने के लिए काफ़ी है और ये बात हम कह सकते हैं कि आने वाले समय yes bank पर तेजी आएगी आएगी और ये स्टॉक आने वाले समय थ्री डिजिट में बिल्कुल जाएगा। तो ऐसे में आपको लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर निवेश करना चाहिए। ये स्टॉक आपको आने वाले समय डेफिनेटली अच्छा रिटर्न देगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.